आदर्श शिक्षण समिति बाड़मेर द्वारा संचालित ई कक्षा में आप सभी भैया बहनों का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। पिछले कालांश में हमने पार्ट तीन में मगन की शिष्टाचार की अच्छी आदतों के बारे में पढ़ा था। पिछले वीडियो में जो हमने मगन की अच्छी आदतें पढ़ी थी, आज के कालांश में उससे आगे और कौन कौन सी मगन में अच्छी आदतें हैं, उस शिष्टाचार की अच्छी आदतों के बारे में हम आज इस कालांश में अध्ययन करेंगे। तो देखिए, जैसा कि आपको वीडियो की स्क्रीन पर एक स्लाइड दिखाई दे रहा है, जो हमारे हिंदी पाठ का एक भाग है गद्यांश का। तो इसमें आप देखेंगे सबसे प्रथम पंक्ति में आदर्श वाचन कर रहा हूँ पाठ का, आप ध्यानपूर्वक इसको गद्यांश को सुनेंगे। मगन अपने से बड़ों के साथ आदरपूर्वक व्यवहार करता है, बड़ों की बात को कभी नहीं काटता, हमेशा शिष्ट भाषा का प्रयोग करता है। कोई उससे कुछ पूछता है तो नम्रता से उत्तर देता है। मगन अपने गुरुजी का बहुत सम्मान करता है, वह उनका आदर से अभिवादन करता है। कक्षा में उनकी कुर्सी पर कभी नहीं बैठता, कभी किसी का किसी की मजाक नहीं उड़ाता। किसी कारण से गुरुजी कक्षा में नहीं आते तो उधम नहीं मचाता, अपना पाठ याद करता रहता है। वह हमेशा शाला के नियमों का पालन करता है। मगन जब कभी बाग बगीचे में घूमने जाता है तो पेड़ पौधों की पत्तियाँ नहीं नोचता, व्यर्थ में कभी फूल नहीं तोड़ता, कहीं भी किसी जानवर को नहीं सताता। यह वह सभी के प्रति सहानुभूति रखता है। रेलवे स्टेशन हो या बस अड्डा, सड़क, पार्क, सिनेमा घर हो या बाग बगीचा, मगन शिष्टाचार कभी नहीं भूलता। यानी अभी अपने दो गद्यांशों का आदर्श वाचन किया। अब जो प्रथम गद्यांश का हमने आदर्श वाचन किया था, इसमें कौन कौन सी मगन की अच्छी आदतें हैं, इसका हम गहनता पूर्वक अध्ययन करेंगे। तो जैसा कि आप प्रथम पंक्ति देख रहे हैं कि मगन अपने से बड़ों के साथ आदर पूर्वक व्यवहार करता है। हम सब पढ़ रहे हैं इस पाठ में कि मगन में शिष्टाचार की बहुत ही अच्छी आदतें हैं। उनमें से एक आदत ये है कि बड़ों के साथ, जैसे माता पिता है, आस पड़ोस में कोई बड़े बुजुर्ग है, घर में दादा दादी है या अपने गुरुजी हैं, उनके साथ बहुत ही आदर पूर्वक यानी सम्मानजनक व्यवहार, उनका मान रखते हुए व्यवहार करता है, यानी उनके साथ आचरण करता है, उस व्यवहार से उनके सामने आता है। बड़ों की बात को कभी नहीं काटता, यानी जब बड़े कोई बात कह दे तो उनके बीच में बोलकर उनकी बात को कभी नहीं काटता, उनकी बात को ना नुकर करने की कोशिश नहीं करता, उनकी बात को झूठ साबित करने का या ऐसा बीच में बोलने के कोई प्रयास नहीं करता है। हमेशा शिष्ट भाषा का प्रयोग करता है। शिष्ट यानी सभ्यतापूर्ण, विनम्रतापूर्वक, मृदु भाषा यानी मधुर भाषा, मीठी भाषा में उसका उपयोग वो अपने जीवन में अपना प्रयोग करता है। कोई उससे कुछ पूछता है तो नम्रता से उत्तर देता है, यानी जब कोई भी उससे बातचीत करता है तो वह नम्रता पूर्वक यानी विनम्र भाषा में शालीनता पूर्वक उसका उत्तर यानी जवाब देता है। मगन अपने गुरुजी का बहुत सम्मान करता है, यानी मगन है जो अपने गुरुजी, जो आचार्य गण है, उनके शिक्षक है, वो उनका बहुत सम्मान करता है यानी आदर करता है। वह उनका आदर से अभिवादन करता है, जैसे नमस्कार, प्रणाम आदि जो अभिवादन होता है वो करता है। कक्षा में उनकी कुर्सी पर कभी नहीं बैठता, यानी जब कक्षा में गुरुजी नहीं होते तो उनकी कुर्सी पर कभी भी नहीं बैठना, बैठता है। तो इससे हमें हमें भी प्रेरणा लेनी चाहिए कि हमारे आचार्य गण भी जब कक्षा में नहीं हो तो हम उस प्रकार का व्यवहार करें जैसा मगन अपने कक्षा में करता है। वह कभी किसी की मजाक नहीं उड़ाता, यानी मगन अपने दैनिक जीवन में, अपने आचरण में कभी किसी की मजाक यानी उपहास नहीं करता किसी का अनावश्यक रूप से, यानी किसी को भी परेशान नहीं करता, उसकी मजाक नहीं करता। और किसी भी कारण गुरुजी कक्षा में नहीं आते हैं, अगर कोई भी कारणवश बाहर रह जाते कक्षा से, तो वह किसी भी प्रकार का कक्षा में उद्यम यानी शरारत नहीं करता, बदमाशियाँ नहीं करता, शरारत नहीं बचाता, बदमाशी नहीं करता है और चुपचाप अपना पाठ याद करता रहता है। जो उसके पास काम है, उसके पास याद करने के लिए जो गुरुजी ने दिया है वह याद करता रहता है। कक्षा में अनावश्यक रूप से बदमाशियाँ नहीं करता है। वह हमेशा शाला के नियमों का पालन करता है।
वह प्रतिदिन, यानी एक दिन के लिए नहीं, रोजाना जो शाला यानी पाठशाला विद्यालय है उसके नियमों का पालन करता है। जो विद्यालय के नियम बनाए गए हैं उन नियमों के अनुसार वो अपना आचरण विद्यालय में करता है, उसका पालन करता है, उसको ठीक तरीके से फॉलो करता है, यानी उसके अनुसरण, उसका अनुसरण करता है। अब देखिए आप भैया बहनों, ये चित्र है। अब आगे जो व्यवहार है मगन का वो कैसा है आप देखेंगे। जो ये बालक खड़ा है ये मगन है। ये बाग बगीचे का आचरण रचनात्मक चित्रण के माध्यम से हमारे को समझाने का प्रयास किया गया है कि मगन जब बाग बगीचे में सार्वजनिक स्थानों पर जाता है तब उसका व्यवहार कैसा होता है। सार्वजनिक स्थान माने जिसका उपयोग सभी लोग करते हैं, ऐसे स्थानों को सार्वजनिक स्थान कहा जाता है। तो मगन जब सार्वजनिक स्थानों में जाता है तो उसका व्यवहार कैसा होता है। तो सबसे पहले बात आती है बाग बगीचे की। तो जब मगन कभी बाग बगीचे में जाता है, घूमने जाता है, उपवन कहते हैं बाग बगीचे को, वाटिका, वहाँ जाता है तो वो कभी पेड़ पौधों की पत्तियों को अनावश्यक नहीं नोचता, यानी तोड़ता नहीं है, उसको अनावश्यक रूप से खींचता नहीं है। आप देखेंगे भैया बहनों, पेड़ और पौधों के बीच में एक हिंदी का विराम चिन्ह आया है। इस विराम चिन्ह को योजक चिन्ह के नाम से जाना जाता है। जब कभी दो शब्दों को आपस में जोड़ना हो तो इस प्रकार के योजक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। तो मगन जब भी बाग बगीचे में जाता है तो उनकी पत्तियों को कभी नहीं नोचता। वह समय कभी फूल नहीं तोड़ता। जो बाग बगीचे में फूल लगे हुए हैं उनको कभी भी वो नहीं तोड़ता है। कहीं भी किसी प्रकार के जानवरों को, किसी कोई भी जानवर बैठा हो उसको सताता नहीं है, यानी उनको परेशान नहीं करता है। वह सभी के प्रति सहानुभूति रखता है। यहाँ शब्द आया सहानुभूति, यानी प्रत्येक में अपने जैसी आत्मा संवेदना रखना, उसके प्रति दया भाव रखना, ऐसी भावना को सहानुभूति कहा जाता है। यानी संस्कृत में एक सुभाषिता नहीं आती है, आत्मवत सर्वभूतेषु, यानी सभी प्रकार के जीवों में अपने जैसे समान आत्मा को समझना, अपनी संवेदना रखना। तो मगन भी अपने प्रकार की संवेदना रखता है। रेलवे स्टेशन हो या बस अड्डा, सड़क, पार्क, सिनेमाघर हो या बाग बगीचा, मगन शिष्टाचार कभी भी नहीं भूलता है। ये जो स्थानों के नाम आए हैं ये सभी स्थान सार्वजनिक स्थानों में आते हैं जिसका उपयोग सभी लोग करते हैं। तो हमें भी मगन की तरह जब भी सार्वजनिक स्थान का उपयोग हम करते हैं उस समय अपना शिष्टाचार कभी भी नहीं भूलना चाहिए और विशेष रूप से वहाँ स्वच्छता का ध्यान आवश्यक रूप से रखना चाहिए। आज हमने यहाँ तक कालांश में पढ़ा पाठ को, इससे आगे के पाठ को हम अगले कालांश में पढ़ेंगे।